Hello everyone, नमस्ते English में आप सभी का फिर से स्वागत है तो हम सब आ गए हैं आपके सामने फिर से एक नए टॉपिक के साथ नमस्ते English ने आपके लिए बहुत ही खुबसूरत सा टॉपिक लाया है वो है Animals, मतलब की जानवर तो आज हम जानेगे कि हमें जानवरों के बारे में किस तरह से अंग्रेजी भाषा में बात करनी चाहिए तो आज के टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए फिर से विशेश जानकरी अगर आप सभी को बहुत ही अच्छी अंग्रेजी बोलना सीखना है और पटाफट बोलना सीखना है तो आज ही प्लेइ स्टोर में जाएए नमस्ते इंग्लिश एप डाउनलोड करिए और अनलिमिटेड एकाउंट जॉइन करिए अनलिमिटेड एकाउंट जॉइन करने से आप वीडियो देख सकते हैं बोल बोल कर प्रैक्टिस करके अंग्रेजी सीख सकते हैं और आपको किसी की साहता की जरुरत नहीं है साथ ही साथ जब आप अनलिमिटेड एकाउंट को अपग्रेड करने चलेंगे तो आप DIVYA25 इस पोर्ट का यूज़ करें आपको 25% डिसकाउंट मिलेगा अपग्रेड करने पर दोस्तों अच्छे अच्छे वीडियोज हैं वो सारे वीडियोज को देखें आप बहुत अच्छे तरह से अंग्रेजी बोलना सीखेंगे और साथ ही साथ हमारी life classes में बने रहिए हमारे इस channel से जुड़े रहिए और अंग्रेजी बोलना सीखते रहिए चलिए आईए देखते है animals मतलब की हमें जानवरों के बारे में चर्चा करनी है चलिए animals तो अक्तर हमने animals तो बहुत तरह तरह के हैं कितने तरह तरह के animals हैं बहुत से animals हैं तो हम उन्हें बोलते हैं की एक होते हैं pet animals और एक होते हैं stray तो pet animals मतलब की पालतू जानवर और stray मतलब की जो street में होते हैं जो पालतू नहीं होते हैं या जिन्हें किसी जैसे pets आपने जैसे सुना है कि इनसानों के लिए आश्रम है वैसे ही pets के जानवरों के लिए भी आश्रम है या zoo घर है बोलना चाहिए जो जू है या जो चिडिया घर है उसके अलावा भी जानवरों के लिए आश्रम होते हैं वहाँ पर जानवरों को रखा जाता है उनकी सेवा की जाती है तो वो होते हैं वो स्ट्रे में नहीं आते उनकी देखभाल हो रही है स्ट्रे अनिमल्स वही होते हैं जो हमें सडकों पर दिखते हैं जिनके पास रहने के लिए ना वो चुडिया घर में रह रहे हैं ना उन्हें किसी ने पाल्टू जानवर की तरह रखा है और ना ही उन्हें किसी आश्रम वालों ने एक्सेप्ट किया है चलिए तो हम बात करेंगे जानवरों के बारे में सबसे पहली बात दोस्तों काफी गर्मी का मौसम है जिस तरह से आप सभी को गर्मी लगती है वैसे ही जानवरों को भी गर्मी लगती है कोशिश करे कि अपने अपने घरों में जो हमारे घरों की जो दिवार होती है मेन एंट्रेंस में जो दिवार होती है या जहां भी आपको सहुलियत हो वहाँ पे एक मग में या किसी एक छोटे से बरतन में पानी रख दे जी दोस्तों पक्षियों को जानवरों को डॉक्स के लिए एक बड़े बरतन में डॉक्स के लिए गाए के लिए बड़े बरतन में पानी रखने का प्रयाद करें दोस्तों और कुछ दाना, कुछ चारा डाल दे, उनके लिए कुछ दाना दे दे, क्योंकि गर्मी बहुत है, आप अपना ख्याल तो रखी रहे हैं, साथ ही साथ हमें जानवरों का भी ख्याल रखना है, तो जो चीज मैंने अभी हिंदी में बता कि प्लीज टेक केर, प्लीज टेक केर ओफ एनिमल, मतलब कि जानवरों का भी ध्यान रखे, गिव वाटर तू बेम, उन्हें पानी दे, प्रोवाइड सम फुड, प्रोवाइड सम फुड इन स्मॉल कंटेनर्स, छोटे कंटेनर्स में, कंटेनर्स मतलब कि कोई भी ऐसी वस्तु जिसमें आप सामान रख सके, उसे हम कंटेनर कहते हैं, तो ऐसी वस्तुओं में आप खाना रख सकते हैं, तो provide some food in small containers छोटे containers में या बड़े containers में कुछ खाना उन्हें provide करें तो ये मैंने आपको जो अभी हिंदी में बताया था वही उसका मैंने अंग्रेज़ी भाशा में कुछ उसके वाक्य बना दिये दोस्तों चलिए Please take care of animals ये हमें हमेशा ध्यान रखना है कि हमें अपने साथ साथ चाहे थंडी हो गर्मी हो या वारिश का मौसम हो हमें बारों महिने जानवरों को पानी और खाना तो देना ही चलिए चलिए अब आगे बढ़ते हैं Pet animals मतलब कि पालतू जानवर Pet animals थोड़ी सी चर्चा हम पालतू जानवरों पे करते हैं फिर हम आते हैं इस ट्रेट अप्स पे पालतू जानवर भई पालतू जानवर पालतू जानवर तो हमने देखे ही है कि लोग कितने खुबसूरती से जानवरों को पालते हैं उनका ध्यान रखते हैं उनको घुमाने के लिए लेके जाते हैं हमने देखा है कि आजकल तो जानवरों के लिए पार्लर भी आ गए है जहां पे उनका पूरा टेकन केर किया जाता है तो पालतू जानवर अगर आपको कुछ पूछना है किसी से कोई प्रश्न पूछना है तो आप कह सकते हैं Do you have a pet in your house? Do you have any pet in your house? In your home कह सकते हैं हम क्या आपके घर में कोई पालतू जानवर है? क्या आपके घर में कोई पालतू जानवर है? क्या आपके घर में कोई पालतू जानवर है? Do you have any pet in your home? Do you have any pet in your home? और आप पूछ सकते हैं What is the name of your pet? What is the name of your pet? आपके pet का नाम क्या है? Pet मतलब पालतू जानवर Pet एनिमल कहने की जरुरत नहीं है पालतू जानवर, pet, एनिमल यह कहने की जरुरत नहीं है सिर्फ pet कहने से भी समझ में आ जाता है Pet शब्द अथल में जानवरों के लिए ही प्रयोग किया गया है ओके चलिए पहले हम इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं कि इस प्रश्न का उत्तर क्या होना चाहिए? Do you have any pet in your home? तो हम उत्तर देंगे, उत्तर में हमें उमीद होनी चाहिए कि Yes, I do have a little kitten Kitten मतलब की जो बिली के बच्चे होते हैं बिली के बच्चे होते हैं उन्हें हम kitten कहते हैं बिली के बच्चे को kitten कहते हैं तो yes I do have a little kitten मतलब कि yes मेरे पास एक छोटी सी kitten है एक छोटा सा बिल्ली का बच्चा है अब हमने पूछा what is the name of your अब आप कह सकते हैं आपको पता है उनके एक kitten है kitten तो उसकी प्रजाती का नाम हो गया मतलब सारी बिल्लीों को तो हम catty कहते हैं पर उसका भी तो हम जैसे हम मनुष्य हैं humans पर हमारे एक specific name है सबके humans तो scientific name हो गया बट हम आपको human नहीं कह सकते हैं आप मुझे human नहीं कह सकते क्योंकि ये तो same हो गया हम कैसे recognize करेंगे एक जूसरे को तो हमने सबका एक एक नाम दे रखा है तो जानवरों में भी ये प्रजाती का नाम हो गया कि वो kitten है मतलब कि वो billy है billy का बच्चा है तो अब आपको पता चल गया है उनके बस kitten है तो आप कह सकते हैं what is the name of your kitten आपके kitten का नाम क्या है आपके kitten का नाम क्या है तो आपने जो भी नाम रखा हो अपने kitten का जो भी आप कह दें चलिए मैं एक नाम कह देती हूँ यहाँ पर my kitten name is kitten name is Rosie kitten का नाम हमने Rosie रख दिया pets के नाम काफी cute होते हैं pets के नाम हम काफी cute रखते हैं तो यह हमने बता दिया अब आप पुछेंगे what your what is your kitten what your kitten eat आपकी kitten क्या खाती है what your kitten eats kitten क्या खाती है तो हम बता सकते हैं कि kitten दूद पीती है बिल्ली आप दूद पीने के लिए फेमस है she drinks milk बिल्ली मतलब कि दूद पीने के लिए बिल्ली काफी प्रचलित है भई तो she drinks milk अब हम कहेंगे कि kitten का क्या रूटीन है भई जानवरों का भी रूटीन होता है ऐसा नहीं है कि हम मनुष्य ही स्रिफ एक रूटीन में चलते हैं जानवरों का भी रूटीन होता है क्यूंकि उनमें जिव है क्योंकि वो जीवित इंसान है इंसान नहीं जीवित है वे तो वे भी एक जीवित प्राणी है तो what is the routine उनका भी तो कोई routine होता है वोट इस दा routine of your kitten आपके kitten का क्या routine है routine मतलब की दिन चरिया routine मतलब की दिन चरिया आपके kitten की क्या दिन चरिया है भई तो हम बताएंगे my kitten wakes up at wakes up at 6 a.m. सुबर 6 बजे हमारी kitten उठ जाती है he walks in the corridor फिर वो corridor में walk करती है corridor मतलब की जो हमारे घर के सामने का area होता है वो होता है corridor she walks in the corridor at 8 a.m. she takes breakfast 8 बजे वे breakfast लेती है फिर आप बता सकते हैं वो खाना कित्ते बजे खाते हैं तो आप कह सकते हैं 12 बजे वहाँ खाना खाती है जानवरों को हर 3-4 घंटे में हमें कुछ ना कुछ खिलाना चाहिए क्योंकि वे बे जुबान हैं वे कह नहीं सकते की उन्हें क्या चाहिए है उन्हें किस चीज की आफशकता है तो हर 3 घंटे या हर 4 घंटे में उन्हें हमें कुछ ना कुछ देना चाहिए उन्हें भी भूग लगती है जैसे हम थोड़ी थोड़ी देर में पानी पीते रहते हैं कुछ ना कुछ खाते रहते हैं तो जो पेट हैं जो पालतु जानवर हैं उनके लिए भी हमें एक बाउल में पानी भरके रखना चाहिए उनकी जब इच् कि वो थोड़ी देर के लिए सो जाती है जानवर भी भी आराम करते हैं दोपेर में वे आराम करना पसंद करते हैं फिर वह शाम को फिर उनें टहलाना जरूरी होता है क्योंकि आफिर है तो वो जानवर अगर उन्हें आप घर में एकदम कैद करके रख देंगे तो ये अच्छ की दुनिया के लिए बने हैं तो हम इस तरह से हम रूटीन बता सकते हैं तो पेट एनिमल्स का तो ख्याल बहुत ही अच्छे तरीके से रखा जाता है बहुत ही अच्छे तरीके से उन्हें सफाई से भी रखा जाता है उनके खान पान का भी काफी ध्यान रखा जाता है उनकी अब हम बात करते हैं दूसरे जानवर जो की है stray animals दोस्तों stray animals मतलब की वे animals जो हमें वे जानवर जो हमें सडकों पे मिलते हैं और अक्सर सडकों में हमें कौन दिखता है गाई और dogs काउ दिखती है, dogs दिखती है, yes, बिल्लियां भी दिखती है अक्सर सडकों पे तो हमें यही जानवर दिखा करते हैं सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगी दोस्तों अगर आपको कोई ऐसा जानवर सडक पे दिख रहा है जैसे गाए हो गई, बिल्ली हो गई या डॉक्स हो गई अगर आपको कोई जखमी जानवर दिख रहा है तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप सभी एक हेल्प लाइन नंबर है हेल्प लाइन नंबर को अपने अपने एरियास के जो हेल्प लाइन नंबर होते हैं केर टेकर्स होते हैं जो एनिमल्स को केर करते हैं उन लोगों के नमबर अपने फोन में सेव कर लीजिए आपको कोई अलग महनत नी करनी है दोस्तों मैं आपसे नहीं कह रही कि आप उस जानवर को अपने साथ गाड़ी में बेखा लीजिए और हास्पिटल लेके जाएए बिल जरुरत जानवरों को है हमारी तो उनकी साहिता करें दोस्तों चलिए क्लास में आगे बढ़ते हैं स्ट्रे अनिमल्स तो स्ट्रे अनिमल्स के लिए बहुत ही जरूरी है दोस्तों हम खाना खाते हैं मैं ये नहीं कहती कि आप उनके लिए थोड़ा सा खाना अलग बना लीज जो बाहर के जानवरों के लिए अलग से खाना बनाते हैं पर मैं नहीं कहती है कि आप अलग से खाना बना लीजे अवश्य मैं जानती हूँ कि जो आप रोज खाना बनाते हैं उसमें एक रोटी या थोड़ा सा चावल जो जरूर बचता होगा तो वही एक रोटी और थोड़ा सा चावल जो भी बाहर जानवर है ऐसा होता ही है कि हमारी चोखट में कोई ना कोई जानवर जरूर बैठा है या तो गाए बैठी होगी या तो कुटा बैठा होगा डॉक्स तो बैठे ही रहते हैं तो उन्हें थोड़ा सा खाना दे दीजिए दोस्तों और पानी तो देना ही देना चाहिए अपना ध्यान रखिए और साथ ही साथ जानवरों का भी ध्यान रखिए तो इस्ट्रे डॉक्स की बात अगर हम करें या इस्ट्रे अनिमल्स की बात हम करें तो हमें पहली तो बात ये होती है कि टेक केर how we can take care of stray animals हम जो बहारी कुपते हैं जिन लोगों को आश्रम में नहीं ताखिल किया गया है या जिन लोगों कोई pet animals नहीं है उन्हें मैं तो कहती हूँ कि accept कर लीजे accept करने का मतलब ये नहीं है कि हमें उन्हें घर में रहने के लिए कह रही हूँ मैं हम कह रहे हैं कि accept कर लीजे बस कि अगर वो आपके दर्वाजे पर आये तो वो खाली ना चाहें वरना हम क्या करते हैं हम उन्हें रंडे मारते हैं पत्थर मारते हैं ये ना करें accept these stray animals accept stray animals provide them food provide them food and water दोस्तो अक्तर आपने देखा होगा कि अगर हम डॉक्स को या गाय को कुछ भी दे देते हैं मान लीजे एक रोटी दे देते हैं या एक दिस्किट दे देते हैं वहीं डॉक्स पलट के फिर से अगले दिन फिर आपके दर्वाजे पर आता है बिल्कुल क्योंकि उसे उमीद होती है कि इस इंसान ने मुझे कल कुछ खिलाया था तो आज भी कुछ खिलाएगा और वह डॉक्स फिर आप पर पलट कर कभी नहीं आपको भौकता क्यों क्योंकि उसे पता होता है कि इस इंसान ने मुझे खाने को दिया है जैसे हम कहते हैं कि डॉक्स सबसे वफादार जा किएगा कल फिर से वह डॉग आपके पास आएगा फिर उसे दो विस्किट खिराईएगा तीसरे दिन आप देखेंगे कि वह डॉग आपके पास आ रहा है आपके पीछे पीछे चलता है और आपको बिल्कुल नुक्सान नहीं पहुंचाता तो यह बात सच है कि डॉग uni PER Nou को काल करिये जो एक झारिजा अ उन्हीं की जानकारी अनिमस के पास इप अच्छे तरीके बहुत हो इन रखा जाता है देर आर देर आर एनिमल एंजियोज एनिमल एंजियोज है एनिमल एंजियोज में आप इनको भीज सकते हैं वहाँ पे इनका ध्यान रखा जाता है अगर आपको drive slowly, drive slowly, drive slowly looking at the animals बहुत बार हमने देखा है सडकों पर एनिमल जक्कमी हो जाते हैं उन्हें चोट लग जाती है और अक्तर उन्हें चोट जो है गाडियों से लगती है तो अगर आपको सतर्क रहें गाडियां चलाते वस्त सतर्क रहें वैसे भी गाड़ी हमें काफी अच्छे speed में चलानी चाहिए तेज नहीं चलानी चाहिए ऐसी speed रखें जो आप control कर सकें तो ऐसी speed रखें कि जानवर अगर आपको दिखता है तो आप उसे control कर सकें अकसर बार ऐसा होता है कि जानवर को तो ठोकर लगती ही है साथ ही साथ हमें भी नुकसान पहुचता है तो speed control में रखना जानवर के साथ हमारे लिए भी फायदे मन्द है दोस्तों गाड़ी speed में न रखें जादा speed न करें उसकी controlled speed में रही गाड़ी तो आपके लिए हमारे लिए सबके लिए अच्छा है drive slowly looking at the animal दूसरी बात अगर आपको कोई भी ऐसा animal मिलता है जहाँ पे आपको उनकी सहाथा करनी चाहिए तो please help the animals please help the needy animals जो भी जरुरत मन्द नीडी मतलब जरुरत मन्द जानवर की मदद करें गाड़ी भीरे चलाएं उन्हें खाना दाना पानी देने का प्रयाद करें NGO's काफी मेरे परिछे में ऐसे लोग हैं जो animal NGO's में जाया करते हैं उनके लिए कुछ पेवा प्रदान किया करते हैं तो आप भी कर सकते हैं चलिए दोस्तों तो यह था एनिमल्स के बारे में कि हम कैसे एनिमल्स के बारे में जान सकते हैं बात कर सकते हैं सतरक रह सकते हैं और सावधान रह सकते हैं उमीद करती हूँ दोस्तों आपको ये क्लास अच्छा लगा होगा जैसे मैंने क्लास के शुरुआत में कहा था दोस्तों कि काफी गरम मौसम है तो आपको अपना ख्याल तो रखना ही है साथी साथ जानवरों का भी ख्याल रखना है जिसके लिए आपको अलग से कोई मेहनत कर काफी अच्छा लगा होगा और नमस्ते इंग्लिश के साथ ऐसी बने रही है दोस्तो साथ ही साथ वीडियो देखते रहिए लाइफ क्लासे जॉइन करते रहिए काफी अच्छा है हम बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर आते हैं और हमारी बुक भी खरीदना ना भूले बुक को जरूर खरीद लीजे और अंग्रेज कीजी बोलना सीखना चालू कर लिए बहुत बढ़िया दोस्तों आपके साथ जुड़के बहुत अच्छा लगा थैंक यू एंड टेक केर